शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें हीसी नही एसने ही हुनाची में हैसने ही हुने दूगा काश मेरे पास जादू की छड़ी होती है तो इन सारी फिरंगियों की लड़कियों में चान डाल दीता है तो सब के सब मेरी बात में होती है क्या मजा आता है अरे कब तक अंदर बैठने का विचार है जब भी मुड बनता है पत्नी जुका दौरा पड़ जाता है पता नहीं घंटों बात्त्रूम में बैठकर करते क्या है या वाकिजे ला रही हो भई अराम से हलका भी नहीं होने दूगी क्या एक बार मुझे पता चल जाए कि तुम बात्तरूम में बैठकर करते क्या हो तो फिर अरी भागवान हमारी शादी को 25 साल हो गए जब देखो शक करती रहती हो यार कभी हमारे से प्यार बरी बाती भी तो किया करो हां हम पच्पन के क्या होगे तुमने तो हमारी रोमांस के दुखानी बंद कर दी चलो मौक अच्छा है इस क्लाड़ा पे अरी चलो हटो उस तो शर्म करो इस उम्र में लोग पूजा पाट करते हैं और तुम्हारे दिमाग में तो सिर्फ बासना और जुबान पर गंदी बाते ही रहती है अरे पाबाजी आप यहाँ तुम इस सारी बेंकर बहुत अच्छी लग रहे हैं इसलिए तुम्हें पास आकर देखने लगा वैसे आज तुम्हारा देवर आ रहा है अरे बाबी को तो सल्दना ही पड़ेगा ना अरे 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 बाबाजी राजेश का फोन आ रहा है ने उढ़ा लेती हुआ हालो है मिल गई आपको फुरसत सौरी यार बहुत पुरी तरह फसा हुआ था अब आगे सा नहीं होगा चलो जाओ माफ किया अगले नहीं घर आवे हो ना राजेश इस बार कोई बहाना नहीं चलेगा आना इपड़ेगा हाँ ठीक है थोड़ा सा टाइम दे तो मुझे मैं मुझ करता हूँ ताजेश दो साल हो गया है मुझे भी आपकी आद आती है ठीक है आगे से मापको आने के लिए कभी बोलेंगे ही नहीं ठीक है अरे बह बहु राजेश का फोनेला मुझे बात करा है हां है है यलो राजेश चा बात है आजकल तु बहु को बहुत तंग कर रहा है अगर तू अगले महीने घर नहीं आया ना तो बहु के साल सा तेरी मा भी तुससे बात नहीं करेगी अच्छा ठीक है माँ सब लोग मिलकर मुझे अगले महीने आजाओंगा अच्छा मैं रखता हूं बात मैं फोन करोगा बाए चल ठीक है बाए ऑए बाहु तू चिंता मत कर और अगले महीने वो घर आ रहा है आप तू चल के नाश्ता गर ले बाना मैं तुझे भी नाट लगाओंगी चल अरद आप की पूजा खत्मोंन चोटा बेटा जो आ रहा है आपका, लगता है प्रमोध आ गया अरे बेटा तु आ गया, कबसे हम लोग तेरा इंतिजार कर रहे थे अब यही खड़ा रहेगा कि अंदर भी आएगा बेटा, यह लड़की कौन है तेरे साथ में? मा यह आपके बहु प्रियंका है हम लोग नो एक दूसरे से डैले में मिले थे वहीं प्यार हुआ फिर हम लोगों ने शादी कर लिए माफ कीचेगा, सब कुछ इतना जल्दी हुआ आप लोगों को बताने का मौका ही नहीं मिला इतनी भी क्या जल्दी थी? अरे मा हूँ मैं तुम्हारी तुम्हारी शादी को लेकर मेरी भी कुछ अर्मान थे मा मैं जानता हूँ आपको मेरी शादी के बहुत फिकर थे पर मैंने तो आपका काम असान कर दिया ना बहु लाके अब आप अराम से अपने सारे अर्मानों को पुरा कीजे एक बहु को अपके लिए कितनी प्यारी बहु लेके आया हूँ मा बुस्टा छोड़ी है ला अब अब अपनी छोटी बहु को आशरवाद दीजे प्लीज अरे शीला तुम्हारा बेटा ठीकी तो कह रहा है आज कल के बच्चे अपना जीवन साती खुद चुनते हैं और हमने छोटी बहु को तो आते ही पसंद कर लिया मेरा मतलब स्विकार कर लिया था देखो देखो कितनी प्यारी और संदर बहु है है ना अरे बहु की जगा पहरो में नहीं मेरे दिल में मतलब सास पुसर के दिल में होती है भाभी मा को समझाओ ना आप माझी अम मान भी जाओ ना जो हुआ उसे भूल जाओ देखो ना कितनी प्यारी है इसे स्विकार कर लो और जल्दी से अपना शिर्वाते दो अरे एक तो बिना बताए शादी करनी और उपर से बहु को इन छोटे कपड़ों में यहां लेकर आ गया अगल बगल वाली लोग देखेंगे तो क्या सोचेंगे लेकिन हमको आने से पहले एक बार खवर तो कर देता अरे कम से कम कुछ नहीं तो बहुत उस्वावत के लिए हम कुछ तैयारियां तो करते माँ आप चिंता मत किजे देंका ऐसा बसा कुछ नहीं सोचेगे बस आप अपनी छोटी बहु को अपना लेजे अरे तुम लोग यही सब खड़े-खड़े क्या कर रहे हो अरे बही चलो अंदर कुछ चाय पानी हो जाए हमारे गहर में पहली बार छोटी बहु आई है उसका मुवह तो मिटा करो ना तब तक मैं कमरा सब्सक्राइब आओ आओ आविटाथ कि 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 इस कि कि वा वेटा प्रमोवत क्या आप सरा लाया है तो इस फूल का रच चके बिना तेरा बाप नहीं रह सकता छोटी वह किये आज इस घर में मेली रात है इस रात को मैं यादकार रात बना दोगा अब अभी तो शुरू किया है चलो ना कुछ और ट्राय करते है सच में ठग गया हूँ याद अब नहीं होगा मुस्से रोमो तुम्हारा रोज का हो गया है अब कोई मर्दाना प्रॉब्लम है तो डॉक्टर को जा के दिखा दो फिर रोज रोज का मुस्से नहीं ठेला जाएगा इसो की कमी की वज़े से तुम मेरी जरूरते तो पूरी कर नहीं पाते हो पत्नी सुख अब तो पत्नी सुख भी अच्छे से नहीं देते देखो परेंका अगली बास से मेरी मर्दानकी प्सावाल मत उठाना इसी मुधनगी का क्या फाइदा? जो अपनी पत्नी को पत्नी सुख भी ना दे पाए कुछी को अपने पापाजी से पच्छपन के हैं लेकिन पच्चे साल की लड़की का जोश रखते हैं हो मेरा बेटा हो की एक लड़की के सामने हार गया लेकिन पेटा गावरा मत मैं हो ना वैसे भी छोटी भव को अमारे अंदर का जोश दिख गया है अब मना के कोई फाइदा नहीं है पापा जी आप मुझे लगा प्रमोद है अब पीछे प्रमोद हो या हम बात तो यह की है ना चूटी भव मैं समझी नहीं इसका मतलब हम तुम्हें बाद में समझाएंगे पहले ही बता की तुम्हें क्या हुआ है हमारी फूल जैसे बहू मुर्जाय मुर्जाय से लग रहे क्या तुम्हें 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 पर दिखकत है क्या तुम्हें वो खुशने रखता ये सब पाते इन्हें कैसे पता है अब कहना क्या चाहते है अरे वो क्या है ना बेटा कल राख तुम्हारे दोनों के कमरे से कुछ जगणने की आवाज आ रहे थी मुझे लगा प्रमुद की वज़ से तुम नाराज हो तो हमसे रह ने गया इसलिए तुमसे पोचि लिया देखो अगर कुछ तकलिफ हो तुबिना संकोच के हमें बता सकती हो हमारी छोटी बहु की हर तकलिफ को चुटकियों में दूर कर देंगी हाँ क्या सोच रहे हो हमें बताओ हमारे पास हार समस्य का समाधान है अरे बेटे सोधी पापा प्रियंका पिनाप की बाद का जवाब दिये चले है कोई बात ने मिटा है चोटी बहु इस घर में नहीं नहीं है न तुम्हारा दिमाग खराब है क्या पापा कुछ बात कर रहे थे कुछ पूछ रहे थे तुम से और तुम हो कि बिना उनकी बात का जबाब दी यहां चली आई तुम सोन रहे हूं ना मैं क्या कह रहा हूँ कुछ ऐसा करो कि सबको अपनी फेवर में ले सको ताकि कल को अपनी बिजनिस के लिए पैसो के जुदत पढ़ने पर पापा से मू मांगी रखम ले सको अपना मकसद पूरा हो जाए कि फिर आम यहां से चले जाएंगे पर ऐसा तुम तब ही होगे ना? जब तुम सब को यहां खुश रखोगी मैं यहां किसी को खुश करने नहीं हाई हूँ अरे तुम पती हो मेरे तुम मेरी जरूरतों का ख्याल नहीं रखते हो मैं तुमारे परिवार को कैसे खुश रखोंगी तो मुझे पहले पता होता ना, कि तुम शरीर और बहर दोनों तरफ से कंगाले, कभी मैं तुमारे साथ में याते हैं, और तो सीखो अपने पापाजी से, कैसे अपने पार्टनर को मनाते हैं? सुभा राजेश का फोन आया था, वो कह रहे थी कि उन्हें बिजनस मराने के लिए कुछ दसलाग रुपे की जुरूरत है, हाँ तो ठीक है, राजेश को बोलना कि अपने पापा से बात कर ले, पैसे मिल जाएंगे, मभी जी, आप तो जानती है ना, पापाजी से पैसे लेना कितना मुश्किल है, अब मैं तो कुशिश कर रही हूँ, लेकिन, लेकिन, लेकिन क्या, लेकिन पापाजी, फ्री हो, तब तो मैं बात करूँ ना, जब से ये नई बहु आई है, देन, राज, सुबे, शाम, बस इसी की आओ भगत में लग रहते हैं, आरे छोटी वो, प्रि जी, पापा जी, बुलाया, अपने, बहुत तुम्हें सर्प्राइस पसंद है ना, तो आज हम अपनी चोटी वोव के एक सर्प्राइस देंगे, वैसे भी नई-नई इस घर में आयो, तो आमने अविदो कोई तोफा नहीं दिया, और बिना दियां, चुप बैठेंगे वी न ईने, क्यों गवागवान? यह देखु आ. वाउ, बहुत खुप सूरत हार है. इना सुंदर? हाँ. अमीजी यह ने वे दो मेर कॉअप गार लग रहा है. आधानी रहा है यह हमारा ही हार है जो लिने तो अपना खांदानी हार है फिर इसको देने से पहले एक और आपको उसे पूचा क्यों नहीं अब इसमें पूछने की क्या बात है भागवान हमारी चोटी बहु नही नहीं इस घर में आईये अब यह हमारे खांदन को आगे पर देखा जाए, तो इस हार पे, इसी का ही अक हुआ ना? पर कम से कम, एक बार देने से पहले मुझसे पूछ तो लिया होता? अरे, इसमें पूछने की क्या बात है भागवान? अब सारी बाती है ही करोगी? तो मोच की मा, तुमारी दवाई का टाइम हो गया है, जाओ, अपने कमरे में जाओ, अर अपने दवा ले रहो, जाओ यहां से बड़ी बावु, एक गलास पानी लाना तो, हमारा गलास शुकरा है लाई कैसा है बावु? बहुत प्यारा है तो फिर अपने सुंदर गले में पहन लो ना, लाओ में पहना देता हूँ पापजी, ना चैनोंगी जरी, लेकिन अपने रूम में जाका है थैंक यू, इकना प्यारा सर्प्राइब से ने की थैंक यू पापजी, पानी यह, लाओ पापजी, मुझे आप से कुछ ज़रूरी बात करनी है क्या बात करनी है मीटा? वो, राजेश का फोन आया था वो कह रहे थे कि उन्हें बिजनस में इंवेस्टमेंट के लिए कुछ दसलाख रुपे की ज़रूरत है दसलाख रुपे की पर इसके बदले में हमें क्या मेलेगा? क्या मतलब है आपका? मतलब? राजे इसको बच्चा नहींगा, वो खुद कमाता है, बिजनस कर रहा है अगर आइसे में हम उन्हें को दसलाख रुपे देंगे, तो फिर हमारा भी कुछ फायदा होना चाहिए ना? काम वही करना चाहिए जिसमें फायदा हो तो किस फायदे से आपने अपनी छोटी बहु को पांच लाख रुपे का नेकलेस दे दिया? क्या मतलब है तुमारा? मतलब यह पापाजी कि जिद दिन से प्रयाम का इस घर में आई है उस दिन से आप उसको कोई ना कोई तौफा दिये ही जा रहे हैं तो यह आप बिना फायदे के तो नहीं कर रहे होंगे ना? क्योंकि बिना फाइदे के तो आप कोई काम ही नहीं करते, छीक बोर रही हूं ना मैं? अरे वो इस घर की छोटी बहुआ है, और नही नहीं इस घर में आई है, तो उसका तो हग बनता है उस तो अपे बार बस कीजिए पापजी, अगर आप इस ब्रह्मे हैं कि मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, तो आप गलत है, क्योंकि मैं भी जब इस घर में नहीं बहुबन कर आई थी, तो आप मुझे भी काफी ताफे देते थे, लेकिन बाद में मुझे समझ में आये कि इसके पीछे आपका मकसद कुछ और था, देखो, तुम इस घर की बड़ी बहु हो, बड़ी नहीं, कुछ भी कहने से पहले, जड़ा सोच लेना, ऐसे हमें बदनाम मत करो, और पैसे बैसे कुछ ने मिलेगे, जाओ केदो अपने पती को, जाओ निकलो यहां से, यार, मुझे यकीन नहीं हो रहा, कि पापाची ने मुझे इतना महंगा हार दिया है, पूरे पाच लाका हार है, एक बात तो है, जब से मैं इस घर में आयू, पापाची मेरा बहुत ध्यान रखते है, मेरे छोटी-छोटी छीजों का ध्यान रखते है, कभी उन्होंने फील कि असली मज़े तो तू लूट रहे है, अपने पती के साथ मुंबई शिफ्ट होकर, एशी एश है तेरी, एगा मैं छो दिल्ली से लखनों आगे अपने पती के साथ में, सोचा था कुछ चेंज होगा, सब कुछ सही हो जाएगा, पिन कुछ भी सही नहीं हुआ, बस पापा जी है, जो मेरा ध्यान रखते हैं, देख, तेरी जरूरतों का ख्याल तेरे ससूर जी भी रखते हैं, अगर तू अपने लाइफ में एक पार्टनर डून लेगी, तो तेरी कामना भी पूरी हो जाएगी, मैं तुझे कॉल बैक करती हूँ क्वापची कहने लेगा है, आपा जी है, पापाची? अप आप यहां चाप करने बहु क्या है ना कि मेरे बातरूम का नल खड़ा लो गया इसलिए मैं यहां चला है और मेरे कपड़ यह तुम्हारे पहनने वाले कपड़े नीचे गिरे हुए थे मैंने इसे उठा कर उपर रखने वाला ही था उतने में तुम आगे पीबू, हमारी दोस्की पांस में ही लेडिस की कपड़ों की दुकान है अगर तुम चाओ तो अलगा ड्यान कपड़े मंगवा सकती हो तांक्यू पापाची पर अभी मुझे ज़रूरत नहीं जब होगी मैं आपको बताते हुए जब मुझे इनकी ज़रूरत होती है तब इने नीद आजाती है छोटी बव हम जानते कि तुम प्रमुच से खुश नहीं है और हम यह जानते कि तुम किस खुशी से वंचीत हो हम से बला बैतर इस घर में तुमारी तकलिव को कौन समझ सकता है हम तो उसी दिन तुमारा उदास्तियरा देखकर समझ गए थे हम बले पच्पन के हो गए लेकिन हमारा दील और शरीर आज भी 20 साल के लड़के से कम नहीं है देखो तुम हमें अपना समझो और खुलकर बताओ कि बात क्या है तुमारे दिल का बोज भी हलका हो जाएगा पापजी जितना आप मुझे समझते हैं प्रमोध नहीं समझते हैं हम पत्नी हैं उनकी लेकिन आज तक पत्नी सुख नहीं दिया हमारे लिए जो उनकी जिन्मेदारिया हैं उनके भारे में तो उसोचते तक नहीं है मैं जानता हूँ वो थोड़ा कमजोर है इसलिए जल्दी थक जाता है लेकिन तुम चिंदा मत करो मैं हूना चोटी बोग हम हमेशा तुमारे साथ हैं इतनी प्यारी लड़की की जिन्दगी हमारे सामने बरबाद होती हुए हम कभी नहीं देख सकते हैं अब यह क्या बूल रहे है पापा जी? किसी को इसके बारे में पता नहीं चलेगा गर की बात घर पे रह जाए देखो तुमारी श्यादी शुदा जिन्दगी संभल जाएगी हो सकता आगे चलकर तुमारे और परमत के बीच में कलेश होगा और तुम मुसे छोड़कर किसी और मरत के पाथ चली जाओगी उससे इस घर की बदनामी होगी और उसमें गलत क्या है? तुम राजी? हम राजी? बस बात कतम? आज की रात में तुमारे पास अच्छिस तोचना वरकल तुमारे चेरे के कुछी से मैं समझ जाओगा कि तुम राजी होके नहीं उससे बाजी होगी कर दो कर दो कर दो कर दो कि और सिरो अखिड़ा में ऐसे अधान कि अ बाद है बाद । मैं तुमें दभाई देता हूं क्या बाद है आज्कल हमारा बड़ा ख्याल रख है है पतनी की सेवा करना बहुत पुन्य का काम होता है और ये सेवा हम पूरे तन्मन से कर रहे हैं तुम जल्दी से दवा ले लो और अराम से सोजाओ ये कोंसी नई दवाई है ये दवाई तो हमने पहले कभी ने खाई अरे वह क्या है कि मैं एक नए डाप्टर के पास गया था अब जल्दी से लवा लेलो और सोजाओ आँ हाँ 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 किलास रख देचे अब आप सोजाएगे इस दावा से तुम्हारा दर तो नहीं लेकिन कहीरी नीम चरूर आ जाहेगी उयां करते हुआ पुम्हारण केरा जा कहादै लेकिन कहीरी राव से तूरल केांट मेंदे संझाखर माव जाओवर ठूर्ट border मemor लेकिन कहीर इढ ही नीए दोरा शर्फ़रेख बैंदाने से भंप है झाहे हैं कर दो कर दो कर दो तुम यहाँ इस समय क्या कर दे यहाँ वो मम्मी जी की सिर में दर्द था तुमन दबाने यहाँ अच्छ अधाद काफी हो गई अपसो जाओ मम्मी जी के सर में दर्द था तुमने मुझे क्यो नहीं बिताया अगर चल क्या रहा इस कर में कर दो तुमने यहाँ आच्छ अपस्ट कर दो प्रद आख प्रद तुमने मुझे कर दो आख़ अपस्ट कर दो आज़ाद कर दो आख़ रहाँ अपस्ट ये नीन की दवाई माजी ने कभी बताया नहीं कि वो नीन की दवाई भी खाती पापा वो अपनी बिजन्स को आगे बढ़ाने के लिए मुझे कुछ पैसे चाहिए थे यही कुछ पंदाल लाग रुपे पापा जी मैंने आपसे बात की थी ना इस बारे में चोटी वोग के कहने पर हमने पैसे का इंतर जाम कर दिया है एक दो दिन में तुम्हारे अकॉंड में आ जाएंगे थेंक्यू पापा वाँ पापा जी वाँ जब आपके बड़े बेटे ने आपसे पैसे मांगे तो पैसे नहीं थे आपके पास लेकिन छोटी वोग के कहने पर पर मोद भाईया को पैसे दे रहे हैं आप बड़ा अच्छा बेत्भाव है दोनों लड़कों के बीच पे आवाद निचे करके बात करो बड़ी भाव जानते हो किससे बात कर रहे हो हम जिसे चाहेंगे देंगे मैं इस घर की बड़ी भाव हूँ हूँ जितना हक प्रयांका का इस घर पे है उतना हमारा भी है मैं देख रही हूँ जिस दिन से ये इस घर में आई है अब तोनों के बीच में क्या खिषडी पक रही है ऐसी आप महर्बार नहीं है इस पर भाभी ये क्या नाप से ना बूल रही हैं माफ कीजिए भाईया मैं जानती हूँ आपको बुरा लग रहा है क्योंकि आपको सच्चा ही नहीं पता लेकिन जिस दिन आपको सच्चा ही पता चलेगी आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी आपके नहीं क्या चाती है सबसापके वो किस चच की बात करें है आपको सच सुनना है न तो सुनिए आपकी बीवी और हमारे सुसुर्जी के बीच में ना जाए संबंध है बस भावी यह क्या मक्वास करिया अपनी हद में रही नहीं तो मैं भूल जाओंगा कि आप मेरी भावी मैं जानती थी कि आप मेरी किसी बात का यकीन नहीं करेंगे यह देखिए दवाई यह दवाई रोज पापा जी मम्मी जी को खाने के बाद बेकर सुला देते हैं यह नीन की दवाई है नीन की इसको खाके अच्छा खासा आदमी गंटों के लिए सोचाता है उसके बाद ये दोनों उसी कमरे में कंदी हरकते करते हैं बड़ी बहुत जो कुछ भी कह रही है ना वो बिल्कुल सच कह रही है अभी तक तो मुझे केवल शक था आज ना मुझे पूरा यकीन हो गया है और तुम्हें तो अपना पती कहते हुए भी मुझे शर्म आ रही है और चोटी बहु तुम्हें तो ना मेरा घर बरबाद कर दिया तुम्हें तो नर्क में भी जगह नहीं मिलेगी वहाँ आप सब लोगों को क्या हो गया है आप खामका प्रियंका भी गलत इलजाम लगा रहे हैं प्रीटा भावी यह आप से ज़्यादा इस घर में इस्ज़त क्या कमा लिए तेरे पती आपके पती से ज़्यादा लायक क्या होगे पापाजी की नजरों में आपके मिने पिता समान साथ मेरा रिष्टा जोड़ दिया आपको अपनी बहत माना था और आप जिए बंद कर अपना यह नाटक तेरे जैसी ओड़ों को में अच्छे से जानती हूं अनी खुची के लिए किसी भी हद तक गिर सकती है तो फिर सासूर क्या चीज़ है बहु तो हमारे पर एसे घड़िया लगाओगी तुम अभी से समय हमारे घर से निकल जाओ दिखनो यहां से और दुबारा लोट के आना मत तो अगर अगर बड़ी बहु इस घर से जाएगी ना तो मैं भी उसके साथ चाहूंगी चल बहु यहां से हाँ हाँ जाओ और याद रखो दुबारा यहानी की कोशिश मत करना चल जाओ यहां से चोटी बहु को अपने कमरे में ले जाना अच्छा हुआ सब चले गए अब हमारे और प्रियंका के बेच कोई नहीं आएगा प्रियंका चले चाहू झाल जाह ल Xiaomi यह जाओ यह झाल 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 पापाजी पुण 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 कर दिया? सर तरहसल प्रमोद की बीवी और हमारे ससुर जी के बीच में नाजाय संबन थे इसी चकर में प्रमोद ने इनका खून कर दिया यह यह देखिए न रबूत भी यह मेरे पास पुण पुण रबूत इंस्पेक्टर सब इंस्पेक्टर सब इस्पेक्टर सब क्या हुआ ते मैं देख तेरी आयाशी के चकर में सब कुछ भराब हो गया आप मैं और ममीजी अगिए तुझे तुम Macken नहीं देंगे का बैं कत उम्स मजा में जा मम मैं मान नहीं सकती, कि प्रमोद ने पापाजी को मारा होगा, ऐसा नहीं हो सकता, तो मैं क्या करूँ, प्रमोद को कैसे बचाओ, अगर मैंने प्रमोद को नहीं बचाया, तो रीटा बापी और माजी मुझे नहीं जीने देंगी, करें, उसी थे पादूल, दिए यह आर को है, प्रमोद की नहीं, है प्रहते हैं, अजसे फिरने साउड सेसे — झाल झाल इस छोटी बहु ने तो इस घर को परवाद कर दिया है मैं ना इसे कभी माफ नहीं करूंगी इस्पेक्टर साफ आप यहाँ मैंने बुलाया इन्हें ताकि पापाजी के असली कातिलों को पकड़ सके यह क्या नाठा के तुमारा नाठा कॉन कर रहा है यहाँ पर अभी पता चल जाएगा इस्पेक्टर साफ आप यह देखिए इस्पेक्टर साफ तुम तुम दोनों के हिनमत कैसे हुई है आनकी केल जाएँ नासे मम्मी जी की बेस्ती और मेरे थपड का बदला भी बागी है पापाजी आप जैसे घटिया इंसान को जिन्दा रहने का कोई हफ नहीं है समझ गए वच्छ झाफ आप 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 ममीची चलो ममीची चलो क्योंकि आप लोगों ने ऐसा और आपने अपने बेटे को ही फसा दिया यह सच है कि हमने अपने पती की हत्या की है लेकिन हम अपने पती की हरकतों से इतना तंग आ चुके थे और आपने बेटे परमोध को नहीं फसाना चाहते थे हम तो इस प्रेंग का को सजा देना चाहते थे लेकिन गलती से परमोध कमरे में आ गया और वो फस गया देखिए, मैं मानता हूँ आपके पती की गल्पी ती लेकिन कानून को अपने हाथ में लेने का अथिकार किसी को नहीं है ले चलो इन दोनों को पर इंस्वेक्ताइ साव अमारी बात तो सुनी है इंस्पिटर साथ समयने की कोशिश तो कीजे अमुझे, मुझे माफ करदे गल्पी मुझे अमुझे लीज, लीज माफ करदे, लीज, लीज माफ करदे कि कु लीज, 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 लीज झाल झाल